ऑल राइट, तो मेरा लास्ट वीडियो पे बहुत अमेजिंग रिस्पॉन्स आपने दिया है। कुछ 300 लोगों ने मैसेज भेजे, पर मैं आप सभी को अभी भी बताने वाला हूँ क्योंकि अभी भी मैसेजेस आते ही होंगे मैं जब ये वीडियो बना रहा हूँ। तो 2023 के लिए मेरा कंसल्टेशन नहीं है, मैं 2023 के लिए कंसल्टेशन नहीं ओपन कर रहा हूँ। मैं ओपन कर रहा हूँ कंसल्टेशन 2024 वाले बैच के लिए, जो GATE 2024 अटेम्प्ट करना चाहते हैं। उन्हें मैं क्लासेस बोल रहा हूँ लगाने की ज़रूरत नहीं है। 2023 वालों को आसानी से कोर्स बेचा जा सकता है कंसल्टेशन का, क्योंकि आप पहले से ही डरे हुए हो। पर मुझे पता है कि मेरे हाथ में नहीं है बहुत सारी चीज़ें, और अननेसेसरी मैं एक्सपेक्टेशंस आपको सेल नहीं करना चाहता। 2023 वाले बच्चों या फिर एस्पिरेंट्स, बच्चे तो हो नहीं आप, तो आप यूट्यूब पे डिपेंडेंट रहो। आपकी एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम है जो मैसेजेस रीड करके मुझे पता चली कि आपका सिलेबस हाफ हो चुका है, कुछ 3-4 सब्जेक्ट्स अभी भी पेंडिंग है। आप कुछ टॉपर्स के वीडियोस देखे थे कि आपको समझ में नहीं आ रहा है कि टेस्ट सीरीज कब दूँ, रिवीजन कैसे करूँ, पेंडिंग सब्जेक्ट्स को कैसे करूँ। तो सबसे पहले एक मिथ क्लियर करते हैं टेस्ट सीरीज के बारे में, बहुत सारे वर्कबुक के क्वेश्चन सॉल्व करने के बारे में। ये नीचे तो नहीं आ रहा है, सही है। तो जो टॉपर्स होते हैं ना, आ, वो उन्हें स्पीच देने से पहले, स्टेज पे खड़े होने से पहले पता ही नहीं होता कि उन्हें क्या बोलना है। बहुत सारे टॉपर्स को अलग-अलग टॉपर्स के वीडियो सजेस्ट किए जाते हैं, कुछ टॉपर्स को एग्जैक्ट स्पीच करके, स्पीच रेडी करके दिया जाता है, क्योंकि मैं बैकएंड में काम किया हूँ। तो हर टॉपर आपको बताएगा टेस्ट सीरीज देना इंपॉर्टेंट है, वर्कबुक के क्वेश्चन सॉल्व करना इंपॉर्टेंट है, ये करो वो करो, मैंने ये किया था। पर कोई भी आपको बताएगा नहीं। पहली बात तो टॉपर बताना नहीं चाहता कि उसने 3-4 अटेम्प्ट्स दिए या फिर 2 अटेम्प्ट्स दिए एटलीस्ट। उसका सेकेंड अटेम्प्ट था जब उसने टेस्ट सीरीज पे ज़्यादा फोकस किया। अगर आप एक साल की प्रिपरेशन कर रहे हो, 6 महीने की प्रिपरेशन कर रहे हो, आपको सिलेबस ही कंप्लीट करना बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट है विथ प्रॉपर रिविजन। कॉन्सेप्चुअली समझना, टीचर का लेवल टच करना, रिवीजन करना बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट है। तो आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन भी सॉल्व करोगे 15 साल के, 10 साल के लास्ट, और नोटबुक में जितना आपको एक्सप्लेन किया था, मतलब जितना आपने लिखा है नोटबुक में, वो अगर प्रॉपर तरीके से रिविजन करोगे और डायरेक्टली जनवरी में जाके मॉक टेस्ट दोगे तो भी इनाफ है। एक्चुअल में आप इतना ही कर सकते हो। आप अननेसेसरी अनरियलिस्टिक एक्सपेक्टेशंस के साथ जी रहे हो, जो टॉपर ने आपको बताया ही नहीं कि उसका ये सेकेंड अटेम्प्ट था या फिर थर्ड अटेम्प्ट था। फर्स्ट अटेम्प्ट में सिलेबस ही तो हम प्रिपेयर कर रहे हैं, फाइनली टाइम के साथ लड़ाई है, हम 7-8 घंटे ही प्रिपेयर कर सकते हैं। तो 7-8 घंटे के हिसाब से हमारे पास कितने ही मंथ बचे हैं, 3-4 मंथ्स बचे हैं, तो हम सब कुछ कैसा कर सकते हैं। ठीक है, हम इंपॉर्टेंट चीज़ें करेंगे जो भी इस टाइम में पॉसिबल है। तो सी एस ई ब्रांच वालों शायद से टेस्ट सीरीज दे सकते हैं, उनके पास टाइम होता है, 500 घंटे का उनका पूरा कोर्स है। पर अगर आप इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स, सिविल ऐसे सारे ब्रांचेस से हो, आपको कोर्स कंप्लीशन पे और रिवीजन पे फोकस करना चाहिए। अगर आप टेस्ट सीरीज पे फोकस करोगे, अभी आपके तीन चार सब्जेक्ट्स भी बाकी है, तो आप टेस्ट सीरीज में अपना टाइम इन्वेस्ट करोगे, हो सकता है कि आपको एक सब्जेक्ट छोड़ के एग्जाम में जाना पड़े। तो होगा क्या कि उस सब्जेक्ट में से अगर आसान क्वेश्चन आया तो बाकी लोग तो वो सॉल्व करके आ जाएंगे, पर आप वो सॉल्व नहीं कर पाओगे, आप रेस से बाहर चले जाओगे। तो GATE exam का जीतने का सबसे बड़ा तरीका क्या है, या फिर ब्रह्मास्त्र क्या है GATE exam जीतने का? GATE exam आप जीतने के लिए आपको इजी सारे क्वेश्चन सॉल्व करने हैं और मॉडरेट सारे क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, क्योंकि डिफिकल्ट क्वेश्चन सबके लिए डिफिकल्ट है। अगर आपसे भी नहीं बने तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैक्सिमम लोग से नहीं बनेंगे, पर जितने भी क्वेश्चन आसान और मॉडरेट आते हैं सारे सब्जेक्ट्स में से, वो आपको सॉल्व करके आने हैं। ये समझ में नहीं आ रहा है मुझे, नीचे जा रहा है या फिर क्या हो रहा है, पर मेरे हिसाब से आपको समझ में आ चुका होगा। तो देखो, आप पेंडिंग सब्जेक्ट्स की रिवीजन और न्यू सब्जेक्ट्स कैसे प्रिपेयर कर सकते हो वो मैं आपको बताता हूँ। जैसे फॉर एग्जांपल, एग्जांपल ले रहा हूँ कि एक इंसान सात घंटे प्रिपेयर कर रहा है, जो एक एवरेज टाइम पीरियड है ड्रॉपर का। आप सात घंटे प्रिपेयर कर रहे हो तो आप पाँच घंटे और दो घंटे ऐसे सात घंटे डिवाइड करो। पाँच घंटे जो भी आपके पेंडिंग सब्जेक्ट्स हैं वो प्रिपेयर करने के लिए आप दोगे, जब तक आपके पेंडिंग सब्जेक्ट्स ख़त्म नहीं हो जाते, और दो स, दो घंटे आप पैरेलली हमेशा रिवीजन चलाते रहोगे। तो दो दो घंटे के हिसाब से मेरे हिसाब से पाँच दिन में आपको एक सब्जेक्ट रिवाइज हो जाएगा। ऐसे दो दो घंटे देकर पाँच पाँच दिन में पे आपने जो हो चुके सब्जेक्ट्स हैं उन्हें रिवाइज करने की कोशिश करो। मैंने क्या बताया, सात घंटे को दो हिस्से में डिवाइड करो, पाँच घंटे में दो घंटे में, पाँच घंटे में पेंडिंग सब्जेक्ट्स किया करो, दो घंटे जो हो चुके सब्जेक्ट्स हैं उन्हें पाँच पाँच दिन देके कंप्लीट कर लो। इस तरह से आप रिवीजन कर सकते हो। और जैसे आपके पेंडिंग सब्जेक्ट्स भी सारे कंप्लीट हो जाते हैं तब आपको पूरा दिन रिवीजन में डालना चाहिए, ठीक है। तो मेरे हिसाब से नवंबर तक आपका एक बार सारा जो हो चुका है सब्जेक्ट्स वो रिवाइज होना चाहिए। जो भी आपके अभी तक चार पाँच छः सात सब्जेक्ट्स हो चुके हैं वो नवंबर के एंड में रिवाइज हो जाना चाहिए एक टाइम। और दिसंबर मंथ में एंडिंग में आते आते लास्ट वीक में आपके सारे सब्जेक्ट्स रिवाइज हो करके हो जाने चाहिए सारे। नवंबर के एंड तक क्या बोल रहा हूँ, जो भी आपके छः सात सब्जेक्ट्स हो चुके हैं उन्हें रिवाइज करो, और दिसंबर थर्टी फर्स्ट आते आते सारे सब्जेक्ट्स रिवाइज होने चाहिए, ठीक है। मतलब जो नवंबर में रिवाइज हुए हैं वो वापस से दिसंबर में सेकेंड टाइम रिवाइज हो गए, ठीक है। तो इस तरह से आपको आगे बढ़ना है और इसी तरह से प्रिपरेशन होती है। जो लोग एक साल से प्रिपेयर कर रहे हैं, जो लोग दो साल से प्रिपेयर कर रहे हैं, वो टेस्ट सीरीज के बारे में सोचते हैं, वो वर्कबुक के सारे क्वेश्चंस करने के बारे में सोचते हैं। आपको जितना लेक्चर में कराया है, आपने नोटबुक में लिखा है, वो अच्छे से ग्रिप बनाओ और प्रीवियस ईयर के दस पंद्रह दस पंद्रह साल के क्वेश्चंस अच्छे से सॉल्व करो, ठीक है।
आप अगर कॉलेज गोइंग हो तो मेरे हिसाब से आपको चार घंटे सुबह के निकालने चाहिए। चार से आठ आप पढ़ाई कर सकते हो, सुबह चार से आठ, और शाम को एक दो घंटा और दे सकते हो। सुबह क्यों देने बोल रहा हूँ चार से आठ? ताकि आपका माइंड बहुत ज़्यादा फ्रेश होता है तो आप अच्छा चार सुबह के चार घंटे, शाम के छः सात घंटे के इक्विवेलेंट है, ठीक है? अगर आप ड्रॉपर हो तो भी आप ये कर सकते हो। सुबह चार से आठ पढ़ने की कोशिश करो, पर सुबह चार से आठ पढ़ने के लिए रात को दस बजे सबसे पहले सोना ज़रूरी है, तब आप सुबह चार बजे उठ पाओगे। तो सुबह चार बजे उठना है ये मत डिसाइड करो, रात को दस बजे सोना है ये डिसाइड करो। तो चार से आठ पढ़ाई करोगे, पूरी दुनिया सोई होती है, बहुत अच्छा प्रिपरेशन कर पाओगे। तो आ, और क्या बताऊँ, अगर आपका इन केस एक सब्जेक्ट रह भी जाता है, इन केस वर्स्ट केस में आपने बहुत अच्छी तरीके से प्रिपरेशन किया, कोई टेस्ट सीरीज नहीं लिखा जैसे मैंने बताया, subject test, combination subject test, repeaters के लिए दिसंबर थर्टी फर्स्ट तक आपने सिर्फ प्रिपरेशन रिवीजन पे फोकस किया है, फिर भी आपका एक सब्जेक्ट रह गया। हो सकता है कि आप सिविल ब्रांच से हो, मैकेनिकल ब्रांच से हो, इलेक्ट्रिकल ब्रांच से हो, तो सिलेबस बहुत बड़ा है, ऐसे बच्चों का मैक्सिमम बच्चों का एक सब्जेक्ट रह जाता है। एक सब्जेक्ट अगर रह भी गया ना तो भी अंडर फिफ्टी रैंक अचीव हो सकता है अगर बाकी सब्जेक्ट में आप स्ट्रांग हो। इलेक्ट्रॉनिक्स का लास्ट ईयर जिसने टेंथ रैंक अचीव किया था, इलेक्ट्रॉनिक्स 2022 टेंथ रैंकर, उसने कम्युनिकेशन सब्जेक्ट स्किप कर दिया था, पर बाकी सब्जेक्ट्स बहुत स्ट्रांग थे, तभी वो टेंथ रैंकर बन पाया। ठीक है, तो मैंने सारे सिनारियोस आपको बता दिए, इसी तरह से आपको प्रिपरेशन करनी होती है। और रही बात, अगर आप 2024 के लिए प्रिपेयर करना चाहते हो तो आप डेफिनेटली मुझे कंसल्टेशन ज्वाइन कर सकते हो। पूरा कोर्स यूट्यूब पे अवेलेबल है, electrical, electronic, instrumentation, computer science का। हमें कोई क्लासेस लगाने की ज़रूरत नहीं है, कितना भी कोई कुछ भी बोले, कोई क्लासेस लगाने की ज़रूरत नहीं है। और एक बात बताता हूँ, मेरा कंसल्टेशन का आप हेल्प तभी ले सकते हो जब आप रिकॉर्डेड कोर्स से पढ़ाई करोगे। लाइव लेक्चर्स के लिए मैं हेल्प कर ही नहीं सकता, तो दो लोगों के लिए मैं कंसल्टेशन दे नहीं सकता। पहली बार कोई इंसान किन लोगों को अपना कोर्स बेच नहीं सकता वो बताने वाला है। ठीक है, मैं बिजनेस के लिए कर नहीं रहा हूँ, मुझे कुछ डर नहीं है। 2023 एस्पिरेंट्स, आपके लिए मैं कंसल्टेशन नहीं दे रहा हूँ। जो लोग लाइव लेक्चर्स ज्वाइन करेंगे उनके लिए मैं कंसल्टेशन नहीं दे रहा हूँ, क्योंकि मेरे बस के बाहर है। ठीक है, सिर्फ रिकॉर्डेड वीडियोस खरीदेंगे उनके लिए, या फिर जो यूट्यूब से प्योर पढ़ाई करने आते हैं फ्री में, उनके लिए मैं कंसल्टेशन दे रहा हूँ। ठीक है, यूट्यूब पे पूरा कोर्स अवेलेबल है। इन चार ब्रांचेस का तो अभी के टाइम पे है, सिविल का भी है, मैं सॉर्ट कर रहा हूँ, मैकेनिकल का भी सॉर्ट कर रहा हूँ। तो मैं होप कर रहा हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। मेरा व्हाट्सएप का नंबर फ्लोट होता होगा स्क्रीन पे, आप मैसेज भेज सकते हो और मेरी कोशिश मैं करूँगा आपको हेल्प करने की। तो इतना ही था इस वीडियो में, हम फिर मिलेंगे इस वीडियो के साथ। Till then, Bye.
So paint a picture. Enemies are animated. I got my mind where my heart is, I'm dedicated. If I'm not dead by 25, then I swear I made it. And if I'm dead by 25, that is legendary. जिसे तू समझा इख्तिताम वो तो शुरुआत थी। अभी बीट बाकी बात बाकी रात बाकी। स्मोक अ पाउंड फर्श पे है सिर्फ राख बाकी। लेकिन सुन लेकिन सुन अभी बात बाकी।